पौराणिक कथा के अनुसार श्रीदाम ने श्रीमती राधारानी को श्राप दिया, श्री कृष्ण से सौ साल तक वियोग में रहना पड़ेगा। श्रीमद् गर्ग संहिता के द्वारिका खंड के सत्रहवें अध्याय पे इसका वर्णन आते हैं कि श्री राधारानी एक बार नारद जी राधारानी के पास आते हैं और कहते हैं कि हे श्रीमती राधारानी, आप सिद्धाश्रम में जाइए और वहाँ जाके स्नान करिए तो बहुत जल्दी श्री कृष्ण से आप मिल सकते हैं। तब तक सौ साल हो चुका था, विरह का, वियोग का सौ साल हो चुका था। तो श्रीमती राधारानी अपने सौ यूथों के साथ, राधारानी के बहुत सारे यूथ हैं, उन्होंने सौ यूथ सिलेक्ट किया। एक एक यूथ में करोड़ों करोड़ों गोपियाँ हैं। तो इस प्रकार सौ यूथ और गोप को लेकर के, सारे गोप और गोपियाँ और सौ स्पेशल यूथ को लेके श्री राधारानी सिद्धाश्रम गए स्नान करने के लिए। उस समय द्वारिका से भी श्री कृष्ण के सोलह हज़ार एक सौ आठ पटरानी और द्वारिकावासी और श्री कृष्ण सभी आए हुए थे सिद्धाश्रम में स्नान करने के लिए। लेकिन श्रीमती राधारानी के वैभव को देख करके सारे द्वारिका के महिषिया पटरानियाँ कहने लगे, हे श्री कृष्ण, ये कौन स्त्री है जो अभी इस समय स्नान कर रहे हैं? वो श्रीमती राधारानी के बारे में पूछ रहे थे। तो श्री कृष्ण ने कहा कि ये ब्रजेश्वरी, ब्रज विश्वानुनंदिनी श्रीमती राधारानी है, जो ब्रज के देवी हैं। श्री कृष्ण के श्रीमुख से जब श्रीमती राधारानी के महिमा के वर्णन सुने तो सारे महिषिया अर्थात श्री कृष्ण के पटरानियाँ अहंकार में भर गया और कहा कि हमसे ज़्यादा सुंदरी और रूपवती और गुणवती संसार में कौन हो सकते हैं। तो वे लोग राधा रानी को देखने के लिए आए और जब राधा रानी को देखने के लिए आए सभी पटरानियाँ राधा के रूप सुधा का दर्शन करते ही ये सब के सब मूर्छित होकर पृथ्वी पर गिर पड़े। बहुत देर बाद फिर होश आए, उठे। तब श्रीमती राधा रानी इन सब कृष्ण महिषियाँ को गले मिले और इनको बधाई दिए, उनका दर्शन करके प्रसन्न हुई। उन सब भी श्रीमती राधा रानी इन सब महिषियाँ के जो अंदर जो घमंड थी और अहंकार थी रूप के, यौवन के, उन सब के सब जो चूर चूर हो गया, क्योंकि राधा रानी के रूप सुधा के सामने इन सब के रूप एकदम से फीका हो गया। उसके बाद बातचीत हुई, सब कुछ अच्छा चलने लगे। फिर श्रीमती राधा रानी की विशेष सेवा करने के लिए और उनको प्रसन्न करने के लिए सोलह हज़ार एक सौ आठ महिषियाँ लग पड़ी, मतलब उनकी, उनको प्रसन्न करने के लिए, उनकी सेवा करने के लिए।
और उनको राधा रानी को बहुत प्रेम से, भाव से उनको अपने शिविर पे ले गए। एक रात की घटना है। उस तो राधा रानी सुने जा रहे हैं, उसे देख करके महिषिया आ गया। रुक्मिणी जी श्री कृष्ण के पास आए और बहुत देर रात हो गया, तब भी श्री कृष्ण सोया नहीं। तो श्री कृष्ण से पूछे, हे कृष्ण, अभी तक तो आप सोए नहीं? तो श्री कृष्ण ने कहा, देखिए श्रीमती राधा रानी जब तक नहीं सो सोएगी तब तक मेरा नींद नहीं आ सकता है। तो बोला, राधा रानी तो सो गया। नहीं, राधा रानी अभी तक नहीं सोए हैं, क्योंकि उनकी आदत है कि सोने से पहले एक गिलास दूध पीना, गुनगुना दूध। इस बात को सुन करके और रुक्मिणी जी एक ग्लास गरम गरम दूध लेके गया और बाकी आठ पटरानियाँ भी साथ में चली और श्रीमती राधा रानी को दूध के गिलास दिया, उसमें केसर फेसर सब मिला हुआ था। तो राधा रानी बहुत प्रेम पूर्वक ये लोग बैठे हुए थे। तो राधा रानी ने देखा कि ये लोग दूध पिला के गिलास लेके जाएगा, तो राधा रानी जल्दी जल्दी गरम गरम दूध पी लिया और पी लिया। तो वे लोग जो है फिर रुक्मिणी जी श्री कृष्ण के पास आ गया और श्री कृष्ण के चरण दबाने लगे। जब श्री कृष्ण के चरण दबाने लगे तब देखा कि श्री कृष्ण के चरणों में छाले पड़े हुए हैं, जैसे कि गरम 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 लगने से, जैसे ज़्यादा गर्म लगने से छाले पड़ते हैं ना, वैसे छाले पड़े हुए थे। तो रुक्मिणी देवी पूछे, हे श्री कृष्ण, आपके कोमल चरणों में किस प्रकार छाले पड़े हैं? तो बोला, देखिए हे भीष्मक नंदिनी, आप श्रीमती राधा रानी को गरम दूध तो पिलाया है, लेकिन वो अधिक गर्म होने के कारण और आप लोगों को ग्लास देने के लिए आप लोग उस वहाँ पे बैठे हुए थे तो उनको संकोच हो रहा था, इसीलिए राधा रानी गरम गरम दूध जल्दी जल्दी पी लिया। और गरम दूध जल्दी जल्दी पीने से मेरा चित्त, मेरा जो चरणों में, मेरा जो पैर में छाला पड़ गया, क्योंकि श्रीमती राधा रानी के चित्त में, हृदय में हमेशा मैं रहता हूँ, उन वो मेरा चरण को हमेशा ध्यान करते रहते हैं, इसीलिए उनके हृदय में मैं रहता हूँ, मेरा चरण रहते हैं, तो मेरा चरण उनके हृदय में रहते हैं, इसीलिए मेरा चरण में भी वो गर्म दूध के कारण छाला पड़ गया। तो आप लोग जो गर्म दूध दिया, उसी गर्म दूध के परिणाम स्वरूप मेरा जो पैर पे छाला पड़ गया है। तो, तो सारे श्री कृष्ण के पटरानियाँ सुने और समझ सके कि श्रीमती राधा रानी किस प्रकार के श्री कृष्ण को प्रेम करते हैं और किस प्रकार उच्च भक्त है। तब उन लोगों का जो रहे, उनका जो अंदर जो भी अहंकार था सब कुछ मर गया है। और श्रीमती।